उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने ताबड़तोड़ कार्रवाइयां कर बाहुबलियों की कमर तोड़ दी है। अकेले mukhtaransari पर बीते साल अगस्त से लेकर अब तक कई कार्रवाइयां की जा चुकी है। लखनऊ के पौष इलाके की आलीशान इमारत से लेकर मुख्तार की पहचान बन चुके होटल तक सबको जमींदोज कर दिया है। ऐसी छह बड़ी कार्रवाइयां की गई, बाहुबली का आर्थिक साम्राज्य चरमरा गया। इससे अंसारी परिवार के राजनीतिक रसूख को भी काफ़ी नुकसान पहुंचा है। दोबारा से वही जलवा हासिल करने में बाहुबली को काफ़ी समय लगेगा। योगी सरकार ने mukhtaransari पर पहली सबसे बड़ी चोट लखनऊ डालीबाग में उनके बेटों के नाम पर बनी दो इमारतें जमींदोज कराकर आरोप है कि शत्रु निष्क्रांत संपत्ति पर आठ हज़ार स्क्वायर फुट में बिल्डिंग अवैध तरीके से बनाई गई थी। मामले में मुख्तार बेटे अब्बास अंसारी और उमर अमर अंसारी पर धोखाधड़ी, जालसाजी, फर्जी दस्तावेज तैयार करने की एफ I R दर्ज की गई। पैतृक जिले गाजीपुर के महुआबाग में आलीशान गजल होटल पर भी निर्माण में अनियमितता और उसकी जमीन की खरीद फरोख्त में धांधली के आरोप के बाद बीते साल एक नवंबर को ढहा दिया गया। इस मामले में mukhtaransari की पत्नी अफसाना अंसारी व दोनों बेटों समेत बारह लोगों के खिलाफ एफ I R भी दर्ज है। नौ नवंबर को गाजीपुर के रजेतपुर में मुख्तार के एक शॉपिंग प्लाजा व कोचिंग संस्थान के बिल्डिंग समेत संपत्ति कुर्क की गई। उसकी कीमत लगभग एक करोड़ अड़तीस लाख सैंतीस हजार के करीब में आकी गई। ग्यारह नवंबर दो हज़ार बीस को बाईस करोड़ सत्रह लाख की संपत्ति कुर्क की गई। इसमें एफ सी आई गोदाम और उससे संबंधित रकबा की कुल आठ जमीनें शामिल थी। यह संपत्ति मेसर्स विकास कंस्ट्रक्शन के नाम पर थी, जिसमें मुख्तार की पत्नी और उनके दो सालों अनवर शहजाद व शर्जिल रजा समेत अन्य लोगों के नाम थे। पत्नी और दोनों सालों के खिलाफ गैर जमानती वारंट होने के बाद ये कार्रवाई की गई थी। पुलिस के मुताबिक ये लोग I S एक सौ इक्यानवे गैंग के सदस्य थे। तेरह नवंबर को मऊ के दक्षिण टोला थाना क्षेत्र के रैनी गांव में भी mukhtaransari की एफ सी आई गोदाम और जमीन सीज कर अतिक्रमण को ध्वस्त कराया गया। गोदाम से मुख्तार को सालाना एक पॉइंट अस्सी करोड़ रुपए की आय किराया के रूप में होती थी। उसकी कीमत लगभग तीन पॉइंट छब्बीस करोड़ आकी गई। हालिया सबसे बड़ी कार्रवाई मऊ में की गई। दक्षिण टोला थाना क्षेत्र में जहांगीराबाद दसई पोखरा स्थित बेटों के नाम की चौबीस करोड़ की संपत्ति जो है जब्त की गई। इससे दो हज़ार पंद्रह में मुख्तार ने अपनी मां के नाम से बेनाम करवाया था, जो बाद में बेटों के नाम वसीयत हो गई। mukhtaransari के खिलाफ गैंगस्टर की कार्रवाई के तहत आठ हज़ार आठ सौ अस्सी वर्ग मीटर इस जमीन को जब्त किया गया। हालांकि उस पर बनी मस्जिद कार्रवाई की जद से बाहर रही। कुल मिलाकर mukhtaransari की अब तक करीब एक सौ पचास से एक सौ अस्सी करोड़ रुपए की संपत्ति पर सरकार चोट कर चुकी है। परिवार समेत गैंग और सहयोगी के सत्तर से अधिक असलहे निरस्त और निलंबित कर जमा कराए जा चुके हैं। योगी सरकार सुप्रीम कोर्ट तक लड़कर mukhtaransari को पंजाब से यूपी की जेल में लाने में कामयाब रही। अब उनके खिलाफ मुकदमों में लगातार तेजी से सुनवाई हो रही है। हालांकि मुख्तार परिवार का कहना है कि ये कार्रवाई राजनीति से प्रेरित है। खैर, आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर बताइए। न्यूज़ रूम से NewsLIVE के।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.